दोस्तों आज हम compile time and run time के ऊपर बात करेंगे। हम ये जानने की कोशिश करेंगे runtime error क्या होता है, कंपाइलर टाइम एरर क्या होता है। सबसे पहले कंपाइलर टाइम के ऊपर बात करते हैं। दोस्तों जिस टाइम हम कोई कोड लिखते हैं, अगर कोई एरर आ जाता है उस टाइम को हम कंपाइलर टाइम एरर कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक वेरिएबल लिखता हूँ इन डेटा टाइप, अब मैं इसका वेरिएबल नेम लिख देता हूँ, डेटा टाइप मैं वेरिएबल नेम लिख देता हूँ एज इक्वल ट्वेंटी। दोस्तों यहाँ पर देखें रेड लाइन में एक एरर नज़र आ रहा है, ये हमारा कंपाइलर टाइम एरर है। तो दोस्तों ये हमारा कंपाइलर टाइम एरर है। हम क्या करेंगे, सिंपल इसमें सेमी कॉलम लगा देंगे। जैसे ही हमने सेमी कॉलम लगाया, इसका सेंटेंस कंप्लीट हुआ, इनने एरर को रिमूव कर दे, क्योंकि इसका सेंटेंस कंप्लीट नहीं था, तो सेंटेंस कंप्लीट नहीं था इसलिए कंपाइलर टाइम ने इसको एरर दे दिया। अब सेंटेंस कंप्लीट हुआ तो एरर रिमूव हो गया। ये थे हमारे कंपाइलर टाइम एरर। तो दोस्तों मैं यहाँ पर कंपाइलर टाइम में ये स्ट्रिंग दे कर देता हूँ। देखो यहाँ पर अब फिर एरर दे रहा है रन टाइम। ये एरर किस बात का दे रहा है, ये बोल रहा है इसकी जो टाइप है, जो वैल्यूज दी है हमने वो है स्ट्रिंग, और जो यहाँ पर इंटीजर है ये हमारा इंटीजर है, वेरिएबल यहाँ पर जो हमने दिया इंटीजर। अब ये क्या बोल रहा है, इसको ये कन्वर्ट कर दें या इसको स्ट्रिंग को ख़त्म कर दें। हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको कन्वर्ट कर देंगे। मैंने इसको कन्वर्ट किया, जैसे मैं इसको कन्वर्ट करूँगा ये एरर रिमूव हो जाएगा। ये देखें दोस्तों, ये कंपाइलर टाइम एरर हो गया हमारा। दोस्तों अब हम पढ़ेंगे रन टाइम। दोस्तों runtime error क्या होता है? दोस्तों run time logical error define करने में बहुत हेल्पफुल करते हैं, जो कंपाइल टाइम पर नहीं मिलते। एक लॉजिकल एरर बहुत मशहूर है, आप किसी भी वैल्यू को ज़ीरो से डिवाइड करो तो वो इन्फिनाइट बन जाता है मैथमेटिक्स के अंदर। मैथ के अंदर हम जब भी ज़ीरो से डिवाइड करते हैं तो इन्फिनाइट बन जाता है, मगर वही हम प्रोग्रामिंग के अंदर करते हैं ज़ीरो से तो वो एक्सेप्शन दे देता है। एक्सेप्शन क्या देता है तो ये हम प्रोग्राम में देखते हैं। दोस्तों।
तो दोस्तों अब मैं आपको रन करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने सिंपल सा प्रोग्राम बनाया कि प्लीज़ इंटर वैल्यू, हम इसको वैल्यू देंगे, जैसे ही हम इसको ज़ीरो देंगे तो वो एक्सेप्शन दे देगा। तो मैं आपको ये प्रोग्राम के अंदर दिखा देता हूँ। तो दोस्तों हमारे रन टाइम एरर क्या होता है, जस्ट हम रन कर देते हैं अपने कोड को, जैसे मैं रन करता हूँ तो वो हमें एक्सेप्शन देता है या हमें एरर जनरेट करता है। तो यही सिंपल मैंने यहाँ लिखा टेन, तो यहाँ पर मैं जैसे ही ज़ीरो दूंगा वो हमें एक्सेप्शन देगा क्योंकि हमारे रन टाइम पर एरर होता है। ऐसे ही देखो अब मैं ये एंटर किया तो दोस्तों ये देखें एक्सेप्शन आ गई, हमारे पास एरर है ये। तो अटेम्प्टेड टू डिवाइडेड बाय zero, मतलब कि वही है कि हम ज़ीरो से डिवाइड नहीं कर सकते प्रोग्राम लैंग्वेज के अंदर, ये एरर जनरेट कर देता है। जस्ट मैंने ये प्रोग्राम बनाया था किस लिए, क्योंकि आपको रन टाइम पे एरर मिलता है, तो ये एरर यही मिलता है। I hope आपको वीडियो समझ में आई हो। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफिज़।